Hey guys, today I am here with the topic of Indian Penal Code 1860 आज किस वीडियो में हम देखेंगे IPC का introduction मैंने IPC के introduction से related कुछ points यहाँ पर note कर लिये हैं और उनको one by one समझेंगे So let's start with the first one Date of enforcement IPC की date of enforcement क्या है? 1st January 1862 1st January 1862 से यह enforcement आई थी Date of enactment 6 October 1860 6 October को 1860 में यह enact हो चुकी थी Means उस दिन IPC बनकर त्यार हुई थी Committee Report Committee Report का मतलब क्या है? कि किसी के recommendation पर IPC draft हुई थी So the IPC was drafted on the recommendation of First Law Commission of India It is established in 1934 कब established हुई थी? 1934 में Under the Charter Act of 1833 First Law Commission of India established हुआ था Charter Act of 1833 के अंदर Okay? The next one is Chairman of Drafting Committee Means जिस Committee ने IPC को बनाया था उसके Chairman कौन थे? So उसके Chairman थे Lord Macaulay Lord Macaulay was the Chairman of Drafting Committee Next one is Territorial Extent Means IPC कहां तक Extent करता है? इसका jurisdiction क्या है? So India IPC Extent करती है सिप इंडिया तक Okay? Branch of Law Means यह Public Law है या फिर Private Law So IPC is a Public Law Total Number of Sections and Chapters अंडर IPC So Sections ने 511 and Chapters ने 23 Constitutional Validity इसका मतलब यह कि जो IPC है वो अपनी Constitutional Validity कहां से Derive करती है? So the answer is Article 13 Clause 1 Read with Article 372 Article 13 Clause 1 क्या कहता है? यह कहता है कि हमारे वहाँ जितने भी Laws Constitution के बनने से पहले Force में थे वो अगर Constitution के किसी भी Provision के Inconsistent होते हैं तो वो Laws वहाँ तक Void मानेंगे जहां तक यह Inconsistent है Constitution के Provision से ओके? और Article 372 क्या कहता है? यह कहता है कि हमारे भारतेस में जितने भी Laws Constitution के कमिंस्मेंट से पहले थे वो सब Valid माने जाएंगे जब तक उनको अमेंड या फिर रिपेल ना किया जाएं तो IPC Constitutional Validity कहां से डेराइव करता है? आर्टिकल 13, क्लॉस 1, रेटविग, आर्टिकल 372 इट इस अ सबस्टेंटिव लॉग Laws दो तरीके के होते हैं एक Procedural Law होते हैं और एक सबस्टेंटिव लॉग होते हैं तो IPC जो है वो सबस्टेंटिव लॉग है क्यों है? क्योंकि IPC के अंदर Rights and Liabilities बताई गई हैं Means कौन सा ओफेंस करोगी तो कितनी punishment विलेगी उस ओफेंस के essentials क्या होंगे ये सारी चीजे IPC बताता है और Procedural Law में क्या होता है? जैसे Mr. X ने Mr. Y का मडर किया तो IPC Mr. Y को क्या राइट देता है कि उसका मडर कोई ना करे पर यहाँ पर X ने Y का मडर कर दिया तो इसका राइट वाइलेट हुआ तो यह जो राइट वाइलेट हुआ है इसकी remedy कहा है punishment कैसे मिलेगी punishment तो IPC ने बता दी कि कितनी मिलेगी पर यह कैसे मिलेगी इसका manner क्या होगा किसी भी punishment को मिलने का manner क्या होगा उसका trial कहा होगा investigation कौन करेगा यह सारी चीजे Procedural Law बताती है और IPC के साथ जो Procedural Law चलता है वो CRPC है नेक्स्ट वान इस राइट इन रेम IPC जो है वो राइट इन रेम है यह भी दो तरीके के होते हैं एक होता है राइट इन परसोनम और दूसरा होता है राइट इन रेम तो IPC राइट इन रेम है इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है राइट इन परसोनम होता है जो पार्टीस के बीच में हो जैसे इंडियन कॉंट्राक्ट आक्ट के अंदर कोई कॉंट्राक्ट होता है तो वो सिर्फ दो पार्टीस के बीच में होता है पर जो IPC के अंदर जो rights and liabilities मिलती हैं वो word at large होती है means जैसे मेरा मडर x क्या कोई भी नहीं कर सकता मेरे सामान की चोरी y तो क्या कोई भी नहीं कर सकता तो ये जो rights and liabilities मिली हुई है ये word at large होती है इस वज़े से IPC को write in rem कहते हैं तो ये थी हमारी आज की वीडियो जो IPC के introduction से related थी अगर आप ये PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो link हमने description box में दे रखी है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं तो मिलते हैं अपनी next वीडियो में thanks for watching this video